Hello friends, welcome to my YouTube channel Indian crochet art. Friends, Republic Day बहुत नज़दीक ही आ रहा है और सभी बच्चे हम बड़ों से ज़िद कर रहे होंगे, छोटे छोटे जो प्लास्टिक और कागज़ के फ्लैग वगैरह आते हैं वो हमें लेकर दीजिए। वैसे तो बच्चे बहुत ही उत्साह से सारे हमारे राष्ट्रीय त्योहारों का सेलिब्रेशन करते हैं, लेकिन ये प्लास्टिक के और कागज़ के फ्लैग जो है वो दो तीन दिन के बाद हमें कचरे के ढेरों में मिलते हैं, जो कि एक बहुत ही शर्मिंदगी भरी बात है। हमारे फ्लैग का अपमान होता है इस तरीके से। तो मैं आज एक बहुत ही प्यारा सॉल्यूशन लेकर आई हूँ जिससे बच्चे भी खुश हो जाएंगे, बच्चे बड़े भी खुश हो जाएंगे। आ, हमारा नेशनल फ्लैग का जो रिस्पेक्ट है वो भी बना रहेगा और पर्यावरण को हमारे जो नुकसान होता है प्लास्टिक से वो भी आप कहीं ना कहीं आ, कम कर सकेंगे। तो आज हम ये नेशनल फ्लैग यानी हमारा जो इंडियन फ्लैग है उस थीम का ये हेड बैंड, फिर ये Wrist Belt और ये छोटा सा कपड़ों पर लगाने का बैच बना कर बना बनाना सीखेंगे। आप किसी भी एज के बच्चों को ये बना कर दे सकते हैं, बड़े भी इसे बनाकर पहन सकते हैं और ये टोटली रीयूजेबल है, पर्यावरण के लिए भी बहुत अच्छा है, तो आप इसे ज़रूर बनाइए। और ये वाला वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे इंडियंस के साथ शेयर कीजिए ताकि वो भी मेरी जो ये आइडिया है उसे फॉलो कर सके और अपने लिए, अपने बच्चों के लिए ऐसी ही कुछ इससे भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ें बना सके जो कि रीयूजेबल हो। ठीक है, तो चलिए फिर वीडियो में जल्दी से आगे बढ़ते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, आप सभी को एडवांस में रिपब्लिक डे की शुभकामनाएं। और रिपब्लिक डे के दिन आप दिन तक आप ये वाला वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए। छोटू से bell icon को हिट करना मत भूलिएगा ताकि आने वाले सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए शुरू करते हैं आज का ट्यूटोरियल। ओके फ्रेंड्स, तो हम पहले हमारा हेयर बैंड बना रहे हैं, जिसके लिए हमें ये हमारे तीन फ्लैग कलर है। इसके अलावा हमें अशोक चक्र का कलर भी चाहिए होगा, तो ये मैं ऊन इस्तेमाल कर रही हूँ। और जो मैं आपको बैच बनाकर बताऊंगी उसके लिए हमें सिर्फ ये वाले फ्लैग कलर चाहिए होंगे। ठीक है, और इस यहाँ पर मैं क्योंकि ये जो मेरा धागा है ऊन है वो मेरे प्रोजेक्ट के हिसाब से यानी हेयर बैंड के हिसाब से मुझे थोड़ा पतला लग रहा है। तो यहाँ पर मैं हर एक रंग के दो स्ट्रीम्स इस्तेमाल करूँगी, यानी डबल धागा यूज़ करूँगी बुनाई में। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर हुक भी मोटा वाला लिया है। आ, लेकिन जब हम बैच बनाएंगे तो उसमें सिंगल स्ट्रिंग ही इस्तेमाल करेंगे, तो हुक भी बारह या ग्यारह नंबर वाला इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम crochet hairband, Indian flag hairband crochet से कैसे बनाते हैं सीखते हैं।
फ्रेंड्स, हमारे Indian Flag Headband की शुरुआत कर रहे हैं हम केसरी रंग से। यहाँ पर मैंने केसरी रंग के दो धागे लिए हैं, जैसे मैंने पहले आपको बताया, ठीक है। तो ये जो केसरी रंग है हमारे फ्लैग में, वो साहस और त्याग का प्रतीक है, जो कि आप सभी को मालूम ही होगा। ये देखिए, यहाँ पर हम स्लिप नॉट लगाकर शुरुआत कर रहे हैं। सॉरी, ये देखिए, इस तरीके से हम स्लिप नॉट लगाएंगे। ये देखिए, फिर हम चेन बनाना शुरू करेंगे और ये चेन की लेंथ रखेंगे हम हमारे सिर के व्यास के अनुसार, यानी हमारा सिर जो 19 इंच है या 20 इंच है, हमारे सिर की गोलाई हमारे हेड के अराउंड हम मेजर टेप लगाकर नाप लेंगे और उसी नाप की ये चेन बनाएंगे, ठीक है। हमें काउंट नहीं करना, हमारा जो नाप है वहाँ तक हमें पहुँचना है, ठीक है। तो मैं अपने बेच, बट, बच्ची के लिए बना रही हूँ, तो मैं उसके नाप के अनुसार चेन बना लेती हूँ, फिर आगे आपको बताती हूँ कि क्या करना है।
ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने चेन बुन ली है, 21 इंच की चेन बनाई है मैंने, ठीक है। अगर मैं इसे खींचूँ तो ये 23 इंच तक पहुँच जाती है, ठीक है। तो मेरे डिज़ायर लेंथ यहाँ पर 23 इंच है, तो मैं 21 तक मैंने बुनाई कर ली है और खींचने पर और भी ज़्यादा आगे बढ़ता है, लेकिन फिर बहुत टाइट हो जाता है। तो अगर मैं 20 इंच तक बुनूंगी तो फिर वो बहुत ही टाइट रहेगा सिर पर, और अगर 21 से ज़्यादा यानी कि 22 इंच तक बुनूंगी तो वो थोड़ा लूज़ होगा, तो फिर उतर जाएगा। इसलिए 21 is correct for me according to my length, okay. तो आप अपने हाँ नाप के हिसाब से आपको जो भी बहुत ज़्यादा ढीला या बहुत ज़्यादा लूज़ ना हो उसी तरीके से ये फाउंडेशन चेन की लेंथ बुने। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारी फाउंडेशन चेन हमने बनाई है उसे इस तरीके से हम बिना, इसमें बल नहीं आना चाहिए, मतलब सीधी सीधी ही इस तरीके से, ये देखिए आखिर तक हम पकड़ के इसे ले जाएंगे।
बीच में कहीं भी बल आया तो फिर बुनने में ये अच्छा नहीं रहेगा, इसलिए इस तरीके से हम ये देखिए हमारी फर्स्ट वाली जो चेन है उसमें हम इस तरीके से हमारे क्रोशेट को डालकर फिर इसे स्लिप स्टिच से इस तरीके से जॉइंट कर लेंगे। तो ये हमारी हेयर बैंड हेयर बैंड की रिंग बन चुकी है। अब हम एक, दो और तीन चेन लेकर ये देखिए हर एक चेन में हमारी हमने जो चेन बनाई है उस हर एक चेन में हमें डबल क्रोशेट बनाना है, ठीक है। और ये यहाँ पर जो हमारा शुरुआती धागा था उसे अंदर लेकर छिपा देना है और पैक कर लेना है ताकि हमें आखिर में थोड़ा सा काम कम हो हमारे लिए। तो ये देखिए ये नेक्स्ट वाली जो हमारी चेन है उसमें हम इस तरीके से क्रोशेट को डालेंगे, फिर धागा खींचेंगे, सॉरी पहले हम यार्न ओवर करेंगे, फिर नेक्स्ट स्टिच में हमें क्रोशेट को डालकर धागा खींच लेना है, फिर हमें दो दो लूप्स करके दो बार निकालना है, यानी कि डबल क्रोशेट बनाना है। तो इसी तरीके से हम पूरी लाइन यानी कि हमारी हर एक चेन के ऊपर हम डबल क्रोशेट बना लेंगे और इस तरीके से एक पूरी लाइन डबल क्रोशेट की बनाकर फिर आगे आपको बताती हूँ कि क्या करना है हमें।
ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारे स्टिचेस में डबल क्रोशेट बना लिए हैं। अब हमारी जो यहाँ पर हमारी पहली जो तीन चेन हमने बनाई थी शुरुआत में, उसकी जो ऊपर वाली सबसे ऊपर वाली चेन है उसमें हमें इस तरीके से हमारे क्रोशेट को डालकर ये वाली लाइन को इस तरीके से स्लिप स्टिच की हेल्प से ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। फिर हमें एक, दो और तीन चेन बनाकर नेक्स्ट लाइन भी इसी तरीके से बनानी है। हर एक डबल क्रोशेट के ऊपर हमें एक डबल क्रोशेट बनाना है, यानी कि इस तरीके से हम जो हमारा नारंगी रंग है उसकी ऑरेंज वाले रंग की हम दो लाइंस बनाएंगे, ठीक है। तो हर डबल क्रोशेट के ऊपर एक डबल क्रोशेट इस तरीके से बना लेना है। ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। हर एक स्टिच के ऊपर हम एक डबल क्रोशेट बनाकर ये दूसरी वाली लाइन को फिनिश करेंगे। फिर हम यहाँ पर हमारा बीच वाला यानी कि वाइट कलर अटैच करेंगे। तो वो कैसे करना है वो मैं ये आपको ये वाली लाइन फिनिश करके बताती हूँ।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी दूसरी वाली लाइन भी फिनिश हो चुकी है। अब हम इसे यहाँ पर जैसे हमने पहली लाइन को अटैच किया था तीन चेन की ऊपर वाली चेन में, उसी तरीके से स्लिप स्टिच से अटैच करना है, लेकिन ये ऑरेंज वाला कलर नहीं लेना है। हम इसे साइड में रख देंगे और हमारा जो नेक्स्ट रंग है हमारे फ्लैग में यानी कि वाइट वाला रंग, उसके मैंने दो स्ट्रैंड ही लिए हैं यहाँ पर। ये देखिए इसे ले लेना है इस तरीके से, तो हमारी स्लिप स्टिच भी लग जाएगी और हमारा नया वाला कलर भी अटैच हो जाएगा, ठीक है।
ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने वाइट रंग अटैच कर लिया है और ये जो ऑरेंज रंग था उसे यहाँ से काट दिया है। अब ये देखिए, ये वाइट और ऑरेंज रंग का धागा हमें इस तरीके से नॉट लगा लेना है ताकि देखिए, ताकि ये टाइट हो जाए, यहाँ से लूज़ ना हो। अब ये दोनों रंग के धागे हम यहाँ पर बुनाई में अंदर छिपा लेंगे इस तरीके से, ठीक है, ताकि ये दिखे ना बाहर। चलिए, तो अब वाइट कलर से हम शुरुआत करते हैं। ये देखिए, हम तीन चेन बनाएंगे। वही करना है जो हमने ऑरेंज कलर में किया था। तीन चेन बनाकर हमें नेक्स्ट जो स्टिच है, ये देखिए, ये जो दोनों धागे हैं हमारे वाइट और ऑरेंज, उसे हमें इस तरीके से ले लेना है ताकि हमारा डबल क्रोशेट जो हम बनाए उसमें वो छिप जाए इस तरीके से, ठीक है। तो हम वाइट रंग से हर एक स्टिच में डबल क्रोशेट बनाने वाले हैं, जैसे हमने पहले किया था वैसे ही, ठीक है। ये देखिए, वाइट कलर अटैच करते ही ऑरेंज के साथ एक नई ही फीलिंग आ रही है इसे दोनों को साथ में देखकर, क्योंकि जो वाइट रंग है हमारे फ्लैग में वो है शांति, सत्य और एकता का प्रतीक, ठीक है। तो ये जो जिस चीज़ की ये जिस चीज़ की ये याद दिलाता है, शांति, एकता और सत्यता, वो इससे पूरे पूरी नज़र आ रही है। ये अटैच करते ही एकदम अलग ही फीलिंग आ रही है। चलिए, तो ये वाइट रंग से भी हम इसी तरीके से दो लाइन बनाएंगे, फिर हम ग्रीन अटैच करेंगे। तो ग्रीन अटैच करने के वक्त फिर से मिलेंगे हम और मैं आपको बताऊंगी कि उसे कैसे अटैच करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर वाइट रंग से दो लाइन बनानी है, ठीक है। ये पहली बना रहे हैं, फिर हम दूसरी बनाएंगे और फिर हम मिलेंगे। फ्रेंड्स, ये देखिए, यहाँ पर मैंने वाइट रंग से भी डबल क्रोशेट की दो लाइन फिनिश कर ली है। अब ये दूसरी वाली लाइन को मैं यहाँ पर स्लिप स्टिच से ज्वाइंट करने वाली हूँ और जैसे हमने वाइट रंग के वक्त किया था उसी तरह हम ये हरे रंग को यहाँ पर इसी तरीके से ज्वाइंट कर लेंगे। ये देखिए, पीछे हम ये वाइट रंग को थोड़ा खींच लेंगे और उससे उस धागे की हरे रंग के साथ नोट लगा लेंगे इस तरीके से। और अब हम तीन चेन लेकर वापस से दो लाइन डबल क्रोशेट की बनाएंगे ये हरे वाले रंग से। फ्रेंड्स, ये हरा रंग हमारे नेशनल फ्लैग की शान है, इसके बिना तो हम इसे इमेजिन भी नहीं कर सकते। हरा रंग हमारे झंडे में हमें प्रगति, खुशहाली, विश्वास, बुद्धि और हरियाली का प्रतीक है हमारे फ्लैग में ये।
ये देखिए यहाँ पर हरा रंग जैसे ही जॉइंट किया हमने, हमारा पूरा जो फ्लैग है उसकी जो पूरी लुक है वो चेंज हो गई। It means ये तीनों के तीनों रंग हमारे फ्लैग में एक अलग ही जगह रखते हैं। हम इसे एक दूसरे के बगैर इमेजिन भी नहीं कर रख, कर पाते। तो चलिए फ्रेंड्स, ये हरे रंग से हमारे फ्लैग की आखिरी दो लाइंस बनाकर फिर मैं आगे आपको बताती हूँ कि क्या करेंगे हम।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने यहाँ पर ग्रीन कलर को भी जॉइंट करके धागा काट लिया है और ये हमारा बैंड रेडी हो चुका है। वैसे तो आप इसे इसी तरीके से अपने हेड पर लगाकर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि हमारा देश आ, सबसे ज़्यादा युवा शक्ति रखने वाला देश है, हमारे देश में राइट now युवाओं की संख्या जो है वो सारे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा है। तो हमारे जो युवा है वो साहसी, मेहनती, ईमानदार तो है ही, लेकिन साथ ही साथ थोड़े स्टाइलिश भी है। तो हम उस स्टाइल को रिप्रेजेंट करने के लिए ये जो हमारा इंडियन फ्लैग क्रोशेट hairband है उसे थोड़ा स्टाइल एलिमेंट देंगे। और अभी इसमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा हमारे फ्लैग का जो कि है अशोक चक्र, वो भी रिप्रेजेंट करना बाकी है। तो उसे हम कैसे यहाँ पर लगाएंगे और इस हेडबैंड को थोड़ा सा स्टाइलिश लुक कैसे देंगे वो मैं आपको बताती हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने अगेन सफ़ेद रंग लिया है और इसके दो स्ट्रिंग्स लिए हैं। तो उससे हम यहाँ पर पहले तो स्लिप नॉट लगा लेंगे टाइट सी, एंड then हम चेन बनाएंगे, एक दो। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने 16 चेन ले ली है, लेकिन ये हम आगे बाद में बढ़ाते हैं। पहले मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहती हूँ जो कि है ये। ये देखिए, ये मैंने Wrist Belt बनाया है। ये बहुत ही प्यारा लगेगा अगर आप आपको अपने बच्चों को बना कर देंगे। ये 5 या 10 मिनट में बन जाएगा। अगर आप एक्सपर्ट हैं तो बिलीव मी 5 मिनट भी नहीं लगेंगे। ये देखिए, जिस तरीके से हमने ये बेल्ट बनाया है सेम उसी तरीके से हमने ये वाला बेल्ट बनाया है। ठीक है, यहाँ पर हमने जब चेन बनाई थी, यहाँ से शुरुआत की थी तो हमने चेन बनाई थी तो हमने हमारे सिर का नाप लिया था। यहाँ पर हमें हमारे ये वाले पोर्शन का नाप लेना है, यहाँ का नहीं लेना क्योंकि ये छोटा वाला पोर्शन होता है। हमारा बेल्ट जो है वो यहाँ से अंदर जाता है, तो मैक्सिमम इतना तो होना ही चाहिए। ठीक है, स्ट्रेच होता है हमारा क्रोशेट से जो भी बनाते हैं वो, तो उसको ध्यान में रखकर आप यहाँ का नाप ले। ठीक है, फिर जैसे हमने यहाँ पर रिंग को जॉइंट किया था, दोनों चेन को जॉइंट कर
आखिरी और पहली वाली चेन को ज्वाइंट करके हमने रिंग बनाई थी, वैसे ही चेन ये साइज़ की बनाइए और पहली और आखिरी आखिरी को स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर दीजिए, सेम उसी तरीके से जैसे हमने यहाँ पे किया था, ठीक है। फिर हमने तीन चेन बनाकर एक पूरी डबल क्रोशेट की लाइन बनाई थी। तो हमें यहाँ पर एक चेन बनानी है, तीन नहीं बनानी, एक बनानी है और एक सिंगल क्रोशेट की लाइन बनानी है। फिर उस लाइन को, उस लाइन के पहले और आखिरी सिंगल क्रोशेट को स्लिप स्टिच से ज्वाइंट करके फिर एक चेन बनाकर फिर से और नारंगी रंग की एक और सिंगल क्रोशेट की लाइन बनानी है और उसी तरीके से हमें फिर दो लाइंस वाइट रंग की और दो ग्रीन की बनानी है, ठीक है। फिर जैसे हमने यहाँ पर ज्वाइंट करके धागा काट लिया था, एक चेन बनाकर खींचकर, उसी तरीके से यहाँ पर भी हमने एक चेन बना ली। ये देखिए वो चेन आपको दिख रही होगी, मैंने उसे यहाँ पर इस तरीके से दबा दिया है और फिर धागा अच्छे से काट लेना है। तो ये देखिए बहुत ही प्यारा लगता है। जैसे हम ये हेडबैंड यूनिसेक्स बना रहे हैं, यानी कोई पर्टिकुलर गर्ल या बॉय कोई भी पहन सकता है, उसी तरीके से ये भी गर्ल्स या बॉयज़ या फिर बड़ों के लिए भी आप बना सकते हैं, सिर्फ नाप के बनाइए यहाँ से, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैंने वाइट रंग के दो स्ट्रीम्स से आ, ये देखिए टोटल सोलह चेन बनाई है, ठीक है। तो अभी हमें पहली वाली चेन को छोड़कर जो हमारी नेक्स्ट वाली चेन है उसमें हमें सिंगल क्रोशेट बनाना है इस तरीके से, ठीक है। फ्रेंड्स मैंने जो Wrist Belt बनाया है उसमें भी मैंने इसी तरीके से डबल ऊन का इस्तेमाल किया है, दो धागे इस्तेमाल किए हैं। ये देखिए इसी तरीके से हमें हर एक स्टिच में यानी हर एक चेन में सिंगल क्रोशेट बनाना है। तो हमने 16 चेन बनाकर एक चेन छोड़ दी थी, तो हमें यहाँ पर 15 सिंगल क्रोशेट मिलेंगे, ठीक है। तो 15 पूरे बनाकर फिर आगे आपको बताती हूँ कि क्या करना है।
फ्रेंड्स यहाँ पर हमने सारी पंद्रह चेन्स में एक एक सिंगल क्रोशेट बना लिया है। अब हमें एक चेन लेकर इसे घुमा लेना है और हर पंद्रह जो हमने जो यहाँ पर सिंगल क्रोशेट बनाए थे वो हर एक सिंगल क्रोशेट के ऊपर हमें एक सिंगल क्रोशेट बनाना है, यानी कि दूसरी रो में भी हमें पंद्रह सिंगल क्रोशेट मिलेंगे, ठीक है। तो उसी तरीके से हमें टोटल दस रो बनानी है। हर सिंगल क्रोशेट के ऊपर एक सिंगल क्रोशेट बनाना है, रो फिनिश करनी है और फिर एक चेन बनाकर घुमा लेना है और फिर नेक्स्ट चेन की नेक्स्ट रो की शुरुआत करनी है। तो मैं टोटल दस रो बनाकर फिर आपको बताती हूँ कि आगे हम क्या करेंगे।
फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने दस लाइन बना ली है। अब ये देखिए यहाँ पर हम एक चेन बनाएंगे इस तरीके से, और फिर जैसे हम हमेशा प्रोजेक्ट फिनिश करने पर धागा काटते हैं उस तरीके से यहाँ पर हम धागा काट कर इसे इस तरीके से खींच लेंगे। ठीक है, तो अब ये हमारा एक छोटा सा रिबन बन गया है। अब हमें ये रिबन को, ये देखिए यहाँ पर हमने जहाँ पर जॉइंट लगाए थे, मतलब जहाँ से हमने धागा चेंज किया था वहाँ पर ये थोड़ा सा आ, मैसी लग रहा होगा पीछे से, तो ये वाली जो साइड है उसे ढक भी जाएगा इससे और ये इस तरीके से इसे कवर कर देगा। तो हमें यहाँ पर इसे इस तरीके से लगाकर ये अंदर की साइड, ये देखिए ये दोनों छोरों को आ, सुई धागे की हेल्प से जॉइंट कर लेना है। ठीक है, तो यहाँ से हमें सामने सामने से सुई धागे की हेल्प कर से इसे जॉइंट कर लेना है। तो मैं पहले इसे सी लेती हूँ, बाद में आपको बताती हूँ।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो छोटा सा रिबन हमने बनाया था उसे मैंने इस तरीके से जॉइंट कर लिया है सुई धागे की हेल्प से। अब ये थोड़ा स्टाइलिश लग रहा है हमारा Indian Flag Headband. अब हम इसे अशोक चक्र अटैच करने के लिए यहाँ पर हम पहले तो मैजिक रिंग बनाएंगे। तो मैजिक रिंग आप सबको आती ही है, लेकिन एक बार फिर से देख लीजिए। ये देखिए इस तरीके से हमें हमारी उंगली पर इस तरीके से क्रॉस बनाना है। फिर अंदर से हमें हुक डालकर इस तरीके से यहाँ पर हमें एक, दो और तीन चेन बना लेनी है। ठीक है, अब जो हमें ये रिंग मिली है ये हमारी मैजिक रिंग है जिसमें हमने तीन चेन बना ली है। अब हमें इसी मैजिक रिंग में आ, ये देखिए यहाँ पर हमने ब्लू रंग का धागा इस्तेमाल किया है अशोक चक्र बनाने के लिए और सिंगल स्ट्रिंग ही यूज़ किया है, यहाँ पर हम डबल नहीं कर रहे हैं। ठीक है, तो ये जो मैजिक रिंग हमारी बनी है इसमें हमें आ, टोटल चौदह से डबल क्रोशेट बनाने हैं। ये देखिए इस तरीके से पहले हम इसे खींचकर थोड़ा सा छोटा बना लेंगे ताकि हमें पकड़ने में आसानी रहे। अब हम इस तरीके से ये एक, फिर रिंग में ही दूसरा, फिर तीसरा, तो इस तरीके से चौदह डबल क्रोशेट बनाने के बाद फिर मैं आपको बताती हूँ कि आगे हम क्या करेंगे।
यहाँ पर चौदह डबल क्रोशेट बनाने के बाद हम हमारे जो मैजिक रिंग का ये धागा है इसे इस तरीके से टोटली खींच लेंगे और यहाँ पर हमारा जो पहला डबल क्रोशेट था उसकी टॉप चेन में हम हुक को डालकर इसे स्लिप स्टिच से जॉइंट कर लेंगे। तो ये हमारा अशोक चक्र बन जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये छोटा सा जो रिबन हमने लगाया था उसके ऊपर मैंने अशोक चक्र एकदम सेंटर में सुई धागे की हेल्प से स्टिच कर लिया है। अशोक चक्र हमारे फ्लैग का बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है। इसके बिना फ्लैग हमारा बिल्कुल ही अधूरा है। ये देखिए, इसको लगाने से हमारा जो फ्लैग Hairband है ये भी कंप्लीट लगने लगा है। अशोक चक्र हमारे फ्लैग में धर्म चक्र का प्रतीक है। इसके अंदर 24 लाइंस होती है। ये जो सर्कल होता है उसमें टोटल 24 लाइंस होती है जो कि 24 धार्मिक रास्तों को सिंबल करती है। वो अलग-अलग है, वो मैं अभी आपको नहीं बता सकती, लेकिन ये शॉर्ट में, ठीक है। तो ये हमारा flag, Indian flag hairband तैयार है। उसके साथ आप इसे पेयर कर सकते हैं जो कि है इंडियन फ्लैग Wrist Belt. अब मैं आपको एक बैच बनाना सिखाऊंगी, चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, बैच बनाने के लिए हमें मैजिक सर्कल बनाना है, मैजिक रिंग बनानी है। जैसे हमने अशोक चक्र बनाने में यूज़ की थी वही वाली मैजिक रिंग हमें यहाँ पर बनाकर तीन चेन बनानी है और फिर मैजिक रिंग में हमें चौदह डबल क्रोशेट बना लेने हैं, ठीक है। जैसे हमने अशोक चक्र में किया था वही हमें रिपीट करना है। ये देखिए, ये मैजिक रिंग में हमें टोटल चौदह डबल क्रोशेट बनाने हैं। ये दो मैंने बना लिए हैं, बारह और बनाकर फिर आपको बताती हूँ कि आगे हम क्या करेंगे। चौदह डबल क्रोशेट बनाने के बाद हमें ये मैजिक रिंग का जो धागा है उसे पूरे तरीके से टाइटली खींच लेना है और जो यहाँ पर हमने शुरुआत में फर्स्ट डबल क्रोशेट बनाया था उसकी टॉप वाली चेन में हमें इसे स्लिप स्टिच की हेल्प से जॉइंट कर लेना है। ग्रीन वाले धागे को काट कर सफ़ेद वाला धागा हमें अटैच कर लेना है और ये देखिए, ये जो इसका छोर है इसे इस तरीके से टाइटली खींच लेना है, ठीक है। तो ये सफ़ेद रंग से हमें एक, दो और तीन चेन बनानी है और फिर सेम वही स्टिच में हमें एक डबल क्रोशेट बना लेना है। ये देखिए इस तरीके से। अब हर एक डबल क्रोशेट के ऊपर हमें दो डबल क्रोशेट बना लेने हैं, ठीक है। हर एक स्टिच में हमें इंक्रीज़ करना है। तो यहाँ पर हमने पहली में तीन चेन और एक डबल क्रोशेट बनाया, यानी दो बन गए हमारे। अब नेक्स्ट वाली में हम दो बनाएंगे, फिर उसके नेक्स्ट वाली में दो, तो इस तरीके से हमारा ये दूसरा राउंड हमें फिनिश करना है। फिर हम नारंगी रंग को अटैच करेंगे, तो वो किस तरीके से बुनाई करेंगे मैं आपको बताती हूँ।
फ्रेंड्स, ये राउंड फिनिश करके हमने पहले वाले डबल क्रोशेट के साथ इसे जॉइंट कर लिया है और सेम वे हमने यहाँ पर नारंगी रंग को अटैच कर लिया है। अब नारंगी रंग से हम तीन चेन बनाकर नेक्स्ट वाली स्टिच में हमें एक डबल क्रोशेट बनाना है। फिर उसके नेक्स्ट वाली स्टिच में हमें दो डबल क्रोशेट बनाने हैं, यानी कि एक इंक्रीज़ करना है। ओके, फिर नेक्स्ट वाली में एक बनाना है और फिर उसके नेक्स्ट वाली में दो बनाने हैं, यानी कि एक इंक्रीज़ करना है। तो इस तरीके से हर एक स्टिच को छोड़कर एक स्टिच में हमें इंक्रीज़ करना है, यानी कि एक में एक बनाना है, दूसरी वाली में दो बनाने हैं। तो इसी तरीके से हम ये पूरा राउंड फिनिश करते हैं और फिर मिलते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड को हम यहाँ पर इस तरीके से स्लिप स्टिच लगाकर जॉइंट करेंगे और फिर एक चेन बनाकर धागा काट लेंगे और फिर उसे इस तरीके से खींच लेंगे। ठीक है, तो ये हमारा बैच रेडी हो चुका है। यहाँ पर आप चाहे तो रिबन लगा सकते हैं, मैंने यहाँ पर नहीं लगाई है। पीछे इसे सेफ्टी पिन लगाकर आप बच्चों के टी शर्ट या फ्रॉक या किसी भी कपड़े पर आप इसे लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा Indian Flag Headband या Hairband, आप जो भी बुलाए, ये Indian flag flag wrist belt और ये है हमारा इंडियन फ्लैग थीम का बैच। ठीक है, तो आज का ट्यूटोरियल आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।